वेल्कम बैक टू फार्मिंग पावर में आपका स्वागत है आज मैं बताऊंगा गेहूं से जो पीलापन होता है गेहूं में उससे संबंदित आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी तो वीडियो को अंत तक देखें और मैं बताऊंगा आपको कि जो गेहूं की फसल है गेहूं की उसमें पीलापन आ जाता है तो उससे बचने के लिए एक ही रास्ता है हम अपने खेट से पानी बाहर निकाल दें तब ही अच्छा है क्यों की होता क्या है जब गेहूं की फसल में पानी भरा रहता है तो उसकी जो जड़े हैं वो किसी और चीज को मतलब अबस जोसित नहीं कर पाती है उसमें केबल जल ही पौदे को पीना पड़ता है तो जल के अधिक भराब होने के कारण हमारी जो फसल है गयों कि उसमें पीला फन आ जाता है और वो काफी दिनों तक ठीक नहीं हो पाता है तो इसमें हमें नुकसान रहता है काफी जादा जैसे की फ वरसात का मौसम देख लेना चाहिए फिर अगर वरसात हो रही हो तो हमें खेत में पानी नहीं लगाना चाहिए और अगर पानी लगा दिया खेत में और इस तरह से आपके खेत में पानी भरा हुआ है आपकी यहां की मिट्टी मोटी है तो अगर आपके बरावर में कोई खेत है जैसे कि किसी दूसरे का भी नुकसान ना हो गन्ने का खेत है या फिर आपका ही खेत है तो आप निकाल सकते हैं उस पानी को तो आपकी जो फसल है पीली होने से बच सकती है और हमें कई जो मुश्किले हैं वो टल सकती है फसल से तो दिहान रखें इस चीज का मौसम खराब तो हमें खेत में पानी नहीं लगाना चाहिए क्योंकि क्या पता मौसम का क्या पता होता है कितनी वारिस हो और कितने दिन तक हो तो ऐसे में अगर जादा समय तक खेत में पानी भरा रहेगा तो हमारे जो पौदे हैं ग्योंके तो उनकी जो जर है वो गलने लगती है और पानी ना भरने दें इसी में आपकी फसल की भलाई है और आप अच्छा उत्पादन पा सकते हैं आप जो खेती कर रहे हैं तो नेचर के हिसाब से कीजिए